हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Sarkaari Hut में। तो इस वीडियो में जो है आप सभी को मैं एक इंपॉर्टेंट अपडेट देने वाला हूँ, जो भी bsc nursing के स्टूडेंट्स हैं या फिर paramedical स्टूडेंट्स हैं या फिर जो एमएससी नर्सिंग या मतलब जो anm और gnm के स्टूडेंट्स हैं, ठीक है। तो जो भी ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो इन पोस्ट के लिए, इन वैकेंसीज के लिए जो है अपना एंट्रेंस एग्जाम देने वाले हैं, तो उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है। आ, मैं आपको यहाँ पर जैसे दिखाता हूँ, ये जैसे schedule for nursing and paramedical आ रहा है, तो मैं आपको इसके शेड्यूल में दिखाता हूँ कि आ, हाँ, जो आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हुआ था, मतलब उसकी जो फिलिंग स्टार्ट हुई थी वो आपकी तेरह तारीख से हो गई थी, तेरह अक्टूबर से, और आज जो है यानी कि ग्यारह नवंबर पाँच बजे तक शाम को जो है इसकी लास्ट डेट है, ठीक है। तो आप, आप में से किसी भी ने अगर जो भी कोई ऐसा है जिसने फॉर्म अभी तक नहीं फिल किया है, और सभी को एक और एडवाइस देना चाहूँगा कि अगर आपने फॉर्म फिल कर भी लिया है तो एक बार जो है अपना एप्लीकेशन फॉर्म जो है डाउनलोड करके सारी डिटेल्स को चेक कर लीजिए। अगर उसमें कोई भी करेक्शन होने वाली चीज़ है तो वो अभी कर लीजिए, वरना फिर वो बाद में नहीं हो पाएगी, ठीक है। और जिन्होंने फॉर्म नहीं भरा है तो आज ग्यारह तारीख है, लास्ट डेट है, और शाम को पाँच बजे तक ही फॉर्म फिल होगा। तो अभी भी कोई अगर रह गया है फॉर्म फिल करने के लिए और उसको अगर फॉर्म फिल करना था तो प्लीज़ जल्दी से जल्दी जो है फॉर्म फिल कर लीजिए, ठीक है। क्योंकि हो सकता है आज वैसे भी ट्रैफिक ज़्यादा हो वेबसाइट पे, थोड़ी तो थोड़ी देर लगे आपको फॉर्म फिल करने के लिए, ठीक है। तो फॉर्म को जो है जल्दी से जल्दी फिल कर लीजिए जिन कैंडिडेट्स ने नहीं फिल किया है, और जो कर चुके हैं उन सभी से ये रिक्वेस्ट है कि वो अपना एप्लीकेशन फॉर्म जो उन्होंने डाउनलोड करा होगा, जो प्रिंट के लिए आता है, और नहीं करा है तो वो डाउनलोड उसको कर लें और दोबारा से सारी डिटेल चेक कर लें, अपना नाम, पिता का नाम, माता का नाम और जो आपका एड्रेस है, ठीक है, साथ ही साथ मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और जो आपका date of birth, Aadhaar card का नंबर, ये सारी चीज़ें जो हैं दोबारा से एक बार चेक कर लीजिए ताकि बाद में जो है आपको कोई तकलीफ ना हो। क्योंकि अगर काउंसलिंग में ये पाया गया कि कोई भी डिटेल जो है मिसमैच हो रही है तो अगर आपको गवर्नमेंट सीट मिल भी रही होगी ना तो वो आपकी कैंसिल हो जाएगी, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है, तो प्लीज़ जल्दी से जल्दी अपनी सारी डिटेल्स चेक कीजिए और कोई भी अगर करेक्शन होना है तो उसके लिए करेक्शन ऑनलाइन कर लीजिए, ठीक है। तो यही इंपॉर्टेंट अपडेट था और चौदह तारीख को इसका एडमिट कार्ड आ जाएगा, तो जैसे ही आएगा वो मैं आपको बता दूंगा। और नर्सिंग एप्टीट्यूड का जो लेक्चर है, थर्ड, थर्ड, फोर्थ लेक्चर जो है वो अभी कुछ देर में अपलोड कर दिया जाएगा, ठीक है। और जो प्रीवियस लेक्चर अपलोड हो रहे हैं वो जिन्होंने भी नहीं देखे प्लीज़ देख लीजिए, ओके। तो I hope आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी, पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए अगर उनके पास ये इन्फॉर्मेशन नहीं है तो वो भी अपना जल्दी से जल्दी फॉर्म भर लें, या फिर जो भी अगर करेक्शन होना है तो वो सब चीज़ें जो है चेक कर लें, ठीक है। तो और कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, ठीक है। कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं, मैं आपका डाउट जो है आंसर कर दूंगा, okay. So thank you and have a nice day.